जी हाँ दोस्तों, आपका प्यार हमारे वीडियो पर लगातार बना हुआ है। बैक टू बैक आप लगातार मेरे वीडियो के नियमित श्रोता हैं, इस बात की बहुत खुशी है हमें, और आप सभी का शुक्रगुजार हूँ जो मुझ पर भरोसा करते हैं। तो आपको आज के इस फ्रेश वीडियो में मेरिट लिस्ट और क्वालिफाइड लिस्ट के सारी समस्याओं का समाधान करूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को भाई दिल से लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं सैनिक स्कूल से संबंधित जितने भी हमारे आगे के नोटिफिकेशंस हैं या अपडेट हैं मैं आप तक पहुंचाता रहूंगा। बच्चों को 2021 एग्जाम से रिलेटेड कुछ डाउट हैं, वो थोड़ी सी इस वीडियो में क्लियर करना चाहूँगा। क्लास सिक्स व क्लास 9th के लिए बहुत सारे बच्चों के लगातार मैसेज, कॉल, कमेंट आ रहे हैं कि सर हमने क्वालिफाई तो कर लिया है, हम लोग पास हो गए हैं, अब हमारा मेडिकल कब होगा। तो बच्चों, क्वालिफाई होना और मेरिट लिस्ट में आना दोनों डिफरेंट चीज़ है। क्वालिफाई अलग चीज़ है। क्वालिफाइड का मतलब सिर्फ इतना है कि जो एनटीए ने जो अपने मिनिमम क्राइटेरिया रखा था पास होने के लिए, उससे आप ऊपर निकल चुके हैं। अगर आपके स्कोर कार्ड पर क्वालिफाइड आ रहा है या स्कूल वाइज कैंडिडेट लिस्ट में नाम है, इसका मतलब आप जंग में बने हुए हैं, नॉट क्वालिफाइड वाले जंग से बाहर हो चुके हैं। ठीक है, तो उनको निराश होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आगे भी उनका बहुत सारा आगे फ्यूचर बचा हुआ है, वो उनकी तैयारी करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ज़िंदगी में कुछ करेंगे। क्वालिफाइड का मतलब है आपको कंसीडर किया जाएगा फाइनल मेरिट लिस्ट से। इसके बारे में एक आपको मैं प्रूफ दिखा सकता हूँ, जो हमारी जो सैनिक स्कूल की जो हमारी ऑफिशियल साइट है एनटीए, आप यहाँ पे देख रहे होंगे स्क्रीन पर, यहीं पे एक पब्लिक नोटिस दिया गया है, उससे हम समझते हैं कि क्या इसकी प्रोसेस है। तो आप जैसे ही स्क्रॉल करेंगे सबसे नीचे, तो एक आपको यहाँ पे पब्लिक नोटिस दिखेगा। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ हमारा एडमिट कार्ड और एनटीए स्कोर, और यहाँ पे एक लिखा हुआ है हमारा, ये देखिए, public notice declaration of the result of the All India Sainik School entrance exam 2021। आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक हमारा PDF खुलेगा। देखिए हमारा जो है PDF खुल चुका है। इसी में आपका सारा प्रोसेस बताया हो कैसा हमारा प्रोसीजर आगे होने वाला है। इसको आपको स्क्रॉल करना है और नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे हमारा सबसे मेन जो हमारा क्राइटेरिया दिया हुआ है, प्रोसेस पूरा दिया हुआ है, क्या लिखा हुआ है पढ़ लेते हैं। सबसे मेन पॉइंट हमारा ये है, ये दोनों इसमें मेन पॉइंट लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है school wise, class wise, gender wise and category wise merit list will be prepared NTA hosted NTA website. यानी कि जो हमारा जो है अभी जो क्या आया क्वालिफाइड का आया है, ये अभी हमारा मेरिट लिस्ट आने, आने वाला है। यानी कैसे आएगा, school, school wise, class wise, gender wise, category wise आ चुका है। इसके बाद क्या होगा हमारा, इससे फाइनल मेरिट लिस्ट इसके बाद जारी होगा। कहने का मतलब ये है जो बच्चे क्वालिफाइड है उन्हीं को जो है फाइनल मेरिट लिस्ट में जगह दी जाएगी। और यहाँ पे पढ़ेंगे आप तो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि जो भी आगे प्रोसेस होगा इसकी सारी जानकारी जो हमारी एनटीए की ऑफिशियल साइट पर दी जाएगी। इसके अलावा जो है जो भी मेरिट लिस्ट आएगी अभी फाइनल मेरिट लिस्ट, तो उसको जो है उस स्कूल की ऑफिशियल साइट पर भी दिया जाएगा और एनटीए की ऑफिशियल साइट पर दिया जाएगा। ठीक है, जो बच्चे क्वालिफाइड हुए हैं आपको मेडिकल टेस्ट या सैनिक स्कूल में सिलेक्शन नहीं दिया जाएगा। आसान भाषा में बोले तो पास तो कर लिए हैं, लेकिन अभी वो लिस्ट नहीं मिली है जिसमें आपका जो है फर्स्ट, सेकंड या थर्ड या टॉप पूरे लिस्ट जो है उसमें जारी कर दिया गया हो। तो मेरिट लिस्ट का मतलब यह है कि सपोज, सपोज करिए किसी स्कूल में 100 सीट हैं, आपको समझा देता हूं कि किसी स्कूल में कितने सीट हैं, 100 सीट हैं, ठीक है। अब बता दें कि जो हमारा फाइनल मेरिट लिस्ट आने वाला है अभी, तो उसमें जो है इसका 3 गुना लिया जाएगा फाइनल मेरिट लिस्ट में। देखिए क्वालिफाइड तो हमारे लगभग जो है 1000, 2000, 3000, यानी कि बहुत हज़ार सारे बच्चे, यानी कि हज़ार की संख्या में बच्चे क्या है क्वालिफाइड हो गए हैं। तो आपको फाइनल मेरिट लिस्ट में आपको सिर्फ 3 गुना यानी कि वन रेशियो थ्री, यानी कि अगर 100 सीट है तो आपको 300 का मेरिट लिस्ट जारी होना है आगे, ठीक है। 300 लोगों को मेरिट लिस्ट में स्थान दिया जाएगा और उनका क्या होगा, उनको बुलाया जाएगा मेरिट यानी कि मेडिकल टेस्ट में। तो मेडिकल टेस्ट में उनका चेकअप होगा, वहां से कुछ बच्चे क्या हो गए बाहर हो जाएंगे। इसके बाद जो है जितने बच्चे हमारे बचेंगे उनको आगे बुलाया जाएगा प्रोसेस के लिए, किसमें आपको बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। वहां से जो बच्चे हमारे जितनी सीट होगी उनको टॉप के जो है स्टूडेंट होंगे उनके नंबर और सारे प्रोसेस होने के बाद उन्हें सिलेक्शन दिया जाएगा। तो I hope ये सारा प्रोसेस आपको समझ आ गया होगा कि कैसा हमारा प्रोसीजर इसका आगे होने वाला है। यदि वीडियो पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे भी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।